नमस्कार, आप सभी का स्वागत है StarCity News में। मैं इस वक्त दिल्ली के महावीर इंक्लेव में मौजूद हूँ। साथ ही हमारे अशोक श्रीवास्तव जी, आइए साथ में बात करते हैं। सबसे पहले स्वागत है अशोक जी आपका।
जी धन्यवाद आपका।
सर, अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि राम प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है सर, सबसे आप पहले आप इस पर क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले तो मैं सभी देशवासियों को इस पूरे देश के अंदर जो हमारे 500 साल के इंतज़ार के बाद हमारे अयोध्या में श्री राम जी पधार रहे हैं, उसकी सबको मैं पूरे देशवासियों को बधाई देता हूं।
बिल्कुल
जो 22 जनवरी 2024 में हमारे रामलला का प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है, मैं सभी को इसका बधाई देता हूं। साथ में मैं गणतंत्र दिवस का भी आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामना देता हूं।
सर, जैसे राम जन्मभूमि प्राण प्रतिष्ठा जो होने जा रही है, इससे क्या लगता है लोगों में कितनी एक धर्म को लेके क्या जागरूकता आ रही है सर लोगों में?
हमारे इतिहास में आज तक ऐसा नहीं हुआ था जैसा आज देखने को मिल रहा है। एक छोटा बच्चा से बच्चा जय श्री राम जय श्री राम का नारा लगा रहा है, जो आज हमारे मोदी जी ने, योगी जी ने, अमित शाह जी ने इसका उनका श्रेय जाता है और उन्होंने इसका इतिहास रच दिया, जो इनका इतिहास में नाम रचा जाएगा, नाम लिखा जाएगा।
बिल्कुल जी।
और हमारे देश भर में इतना उल्लास है जो आज तक कभी 500 सालों में नहीं हुआ था, जो आज इस प्राण प्रतिष्ठा को लेके और इस भव्य मंदिर को बनने की वजह से जो यहाँ हर्षोल्लास के साथ जो हम लोग रैली निकाल रहे हैं, स्कूलों में बच्चे डांस कर रहे हैं, जय श्री राम जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं।
जी
और श्री राम का नाम तो एक बार ही लेने से आदमी मुक्त हो जाता है।
बिल्कुल
तो आज मोदी जी ने और योगी जी ने, अमित शाह जी ने ऐसा कर दिया कि पूरे देशवासियों को मुक्त करा दिया कि सबने, सबके ऊपर एक ही नाम है, जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम।
जी।
तो सब भगवान का नाम ले रहे हैं और बहुत खुशी मना रहे हैं।
सर, आसपास के जो मंदिरों में किस तरह का माहौल बना हुआ है, जैसे लोगों में आप जाते हैं मंदिरों में और एक मुहिम छेड़ी है मोदी जी ने स्वच्छता अभियान को लेके, क्या कहना चाहिए?
ये हमारे यहाँ के छोटे से छोटे मंदिर, वहाँ पर आठ दिन से पहले से ही दीपदान हो रहा है। हमारे सेक्टर तेरह में आइस्कॉन टेम्पल है, वहाँ से आठ दिन से प्रत्येक दिन दिए जलाए जा रहे हैं और रोज़ दिवाली मनाई जा रही है।
ओके।
हमारे सारे मंदिरों में ऐसे ही 22 तारीख तक दिवाली मनेगा, जब तक हमारे भगवान का राम, भगवान राम का प्राण प्रतिष्ठा होके और खुशी हम लोग मनाएंगे। इसके साथ हम पूरे देशवासी इसी काम में लगा हुआ है, किसी के पास और कोई काम नहीं है, बस यही काम है, जय श्री राम जय श्री राम, मेरे राम आ रहे हैं, उनके इंतज़ार में सब लोग आनंदित है और खूब खुशी होके नाच रहे हैं, गा रहे हैं, मंदिरों में खुशियाँ मना रहे हैं। बहुत हर्षोल्लास का दिन आया हम लोगों के लिए। हम आज तक आज़ाद नहीं हुए थे, जो कि आज इस हमारे राम मंदिर, अयोध्या में राम मंदिर बनने से जो आज़ादी मिली है हमें, ऐसा कभी 500 सालों में हमने आज़ादी नहीं देखी जो आज मिली है। और ये सब का श्रेय हमारे मोदी जी, योगी जी और अमित शाह जी को जाता है।
मगर सर राम मंदिर को जो लेके, जब बाबरी मस्जिद को लेके युद्ध छेड़ा गया था तो काफ़ी कार सेवक मारे गए थे सर, क्या उनको लेके भी आप कुछ कहना चाहेंगे?
कार सेवक, वो तो लड़ाई ही थी हमारी, वो पूरा पूरी लड़ाई थी।
बिल्कुल।
और उस टाइम जिन्होंने अपनी बलिदान दिया उनको मैं श्रद्धांजलि देता हूँ। जिन्होंने इस मुहिम को चलाया उनको मेरा नमस्कार है, उनका भी नाम इतिहास में लिखा जाना चाहिए।
बिल्कुल।
जिन्होंने इतनी मेहनत से और इस लड़ाई को अंजाम तक मोदी जी ने पहुंचा दिया, योगी जी ने पहुंचा दिया, अमित शाह जी ने पहुंचा दिया, उनका भी नाम बड़े बड़े अक्षरों में लिखा जाना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ये बड़े हर्षोल्लास का दिन है। हमारे रामलला आ रहे हैं, उनके लिए हम खुशियाँ मनाएं, नाचे गाएं।
बिल्कुल।
और आज जैसे पहले चौदह वर्ष के वनवास काट के आ रहे थे, आए थे, जैसे पहले उन्होंने खुशी मना के दिवाली मनाई थी, वैसे ही आज हम इस दिन को दिवाली मना रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
हम 22 जनवरी 2024 को बहुत पहले से भी ज़्यादा भव्य तरीके से दिवाली मनाएंगे।
भव्य तरीके से। बिल्कुल। कुछ पार्टी ऐसी है कहीं ना कहीं ना उनका कहना है कि ये धर्म का एक मुद्दा लेके चल रही है सर, क्या चौबीस के चुनाव है, क्या सही है सर?
देखिए, ये तो बहुत गलत है। अभी इन लोगों ने पूरे देश के लिए हमारे जितने भी आप लोग देख रहे हैं, मीडिया में आता है और इतने नोट नोट के बंडल की गड्डियाँ मिल रही है। और जी इसका विरोध करना तो बहुत गलत है कि हमारे राम का जो जगह है उसके लिए हम जिन्होंने सब कुछ दिया है, हमारे पूरे देशवासियों को दिया है, सब ये लीडर भी बने हैं तो उनकी कृपा से बने हैं, तो उनके लिए ये विरोध करना उनका बहुत गलत है।
बिल्कुल।
और ये लोग खुद ही गलत हैं, इसलिए ये विरोध करते हैं। कहना चाहूँ,
आप भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ करने जा रहा था बाईस जनवरी के दिन हम।
22 जनवरी को हम दिवाली मनाएंगे और यहाँ भव्य तरीके से मनाएंगे। बच्चों में भी बहुत हर्षोल्लास है कि हम लोग रामलला का आ रहे हैं, हमारे रामलला, और हम भगवान का बहुत बढ़िया से दिवाली मना के स्वागत करेंगे और उनका नाम भजन करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
यही हम लोगों ने विचार किया है, क्योंकि अयोध्या में जाकर हम लोग कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ हो गई है और प्रशासन भी अनाउंसमेंट कर रहा है, मीडिया में भी दिखा रहा है कि आप लोग नहीं आ सकते।
यस सर। बिल्कुल।
और हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी अनाउंसमेंट कर दिया कि जिनके पास निमंत्रण है वही अयोध्या में आए, अन्यथा नहीं आए।
हाँ जी।
इसलिए हम लोग घर में ही रह के और शांतिपूर्ण पूर्ण तरीके से, सद्भावना से हम लोग दिवाली मनाएंगे और भगवान का नाम भजन करेंगे।
बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद आपका अशोक जी। तो यह हमारी सीधी बात अशोक श्रीवास्तव जी से स्टार सिटी के साथ मैं जितेंद्र गुप्ता।